लक्ष्मी का अपने घर में पूरा दबदबा था हिटलर की तरफ वो सारा काम अपने पती और बेटे से करवाती धीरे धीरे उसके पती की तव्यत खराब रहने लगी सुनो जी अब आप बुजुर्ग हो गये हो काम में भी अब हाथ आपके फूर्टी से नहीं चलते अरे भाग्यवान भगवान से डर तुझसे मैंने शादी अपने इकलोते बेटे के अच्छे पालन पोशड के लिए की थी लेकिन तुने तो उसका बेडा गर्क कर दिया मैंने क्या किया पढ़ाया लिखाया अब नौकरी नहीं लग रही तो मैं कैसे जिम्मेदार होगी अब घर में बैटकर रोटी तोड़ रहा था तो मैंने कहा काम ही कर ले एक तोग भला करो और उपर से बाते सुनो तब ही सारंग वहाँ आ जाता है बहुत भूख लगी है मा कुछ खाने को दे दो अब तुम्हारे पापा कहा तो चल नहीं दा है मैं ही जा रही हूँ आज किचन में पनाती हूँ कुछ ये भगवान कैसे होगा इतना काम उससे लक्ष्मी किचन में काम कर रही होती है कि तब भी अचानक उसे आइडिया आता है अरे मैं भी न अरे यहां तो फ्रीकी नौकरा नहीं आ सकती हूँ मैं फिर मैं क्यों खाना बना रही हूँ उस दिन लक्ष्मी सारंग की पसंद का खाना बनाती है और बैचकर उसे बड़े ही प्यार से खिलाती है खाले पिटा खाले पेट भर के खाले अरे दुक मैं तेरे लिए न गर्मा गर्म रोटिया लाती हूँ सारंग और उसकी पिता एक दुसरे की और बड़े ही हैरानी से देखते हैं बेटा सारंग ज़रूर दाल में कुछ काला है बना ये औरत तो हमें बासी खाना भी सकून से ना खाने दे सुनी की बात लक्षमी सुन लेती है और जोर जोर से चिलाने लगती है अरे हाँ हाँ भलाई कातो समाना ही नहीं रहा एक तो आज मैं खुड को चला कर तुम लोगों के लिए घाना बना रही हूँ और उपर से तुमें दाल काली लग रही है अरे माँ पिता जी का ये मतलब नहीं था तुम बुरा मत मानो अरे हाँ बेटा तुम कहता है तुम मान लेती हूँ लक्षमी सारंग के पास बड़ी ही प्यास से बैठ जाती है और फिर कहती है बेटा मैंने ना तेरी शादी करने की सोच ली है अब तेरी पिताजी के हाथ भी नहीं चलते तु सूच रही हूँ तेरे लिए बीवी ले आओ अब पता नहीं ना मैं भी कब मर जाओ अब ऐसे भाग्य भी कहा है हमारे क्या कहा अरे हाँ हाँ तुम तो चाहती ही हो के मैं मर जाओ लेकिन मैं अपनी प्यारी बहु का चेहरा देखे बिना नहीं मरूंगी हाँ मा शादी तो मैं कर लूं लेकिन मैं नौकरी नहीं करता फिर कोई क्यूं देगा मुझे अपनी बेटी अरे क्यूं नहीं देगा बेटी इतना बड़ा घर खेल खलियान है कि इस चीज की कमी है हमारे पास जो आएगी राज करेगी राज हम तो ना कर पाए राज ये बोलो कि एक और नौकर तुम्हारे पास आ जाएगा मैं कहती हो चुप हो जाओ अरे खुद के घर का खाना बनाएगी तो क्या मौकरानी हो जाएगी अब तुम से तो किचिन का कांप होता नहीं तो कोई तो करेगा ना ठीक है मा तुम जैसा सही समझो बस मेरी एक शर्त है लड़की जो भी हो वो देखने में कैसी भी हो या कहीं की भी हो बस पड़ी लिखी होने चाहिए अरे हाँ हाँ ला देंगे पड़ी लिखी बेटा मैंने कौन सा काम करवाना है उससे और फिर एक दिन पास के गाउं की ही रती से सारं की शादी हो जाती है रती दिखने में बहुती सुन्दर थी साथी साथ काफी पड़ी लिखी थी रती को लक्षमी के सौतेले होने की बात पता नहीं थी शुरू शुरू में जब रती ने सारं को घर का काम करते देखा तो हैरान रह गई हरे ये तो अच्छी बात है कि आप घर का काम करते हैं लेकिन मैं तो घर में ही हुँ न आप क्यों कर रहे हैं जी जाईए आप नौकरी के लिए अपलाई कीजिए न तब ही लक्ष्मी वहा आ जाती है अरे रती बहू कंदे दे उसे काम और हाँ मेरे घर के कुछ नियम है काईबे है यहाँ बीच में ना ही बोलो तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा रती को लक्ष्मी की बात कुछ अजीब सी लगती है वो समझ नहीं पाती है कि वो ऐसा व्यवार क्यों कर रही है लेकिन उसे लक्ष्मी के सौतेले होने के बारे में कुछ पता नहीं चलता है फिर एक दिन तो हदी हो जाती है